पूचा सीरीज में बहुत बहुत स्वागत है तो यह मैं स्टार्ट करें हूँ लॉग बस में बैठे बैठे यहां पहाड़ों से तो यह है कुछ व्यू पहाड़ों के वो जारी हमारी बस हम लॉए आपिसे सुब्हे और अभी होगी है शाम बजगे है 4 और अभी बस से इत्री हूँ5 यहां बस स्टॉप है को दिखाती हूँ इो यह बस स्टॉप है और मैं जस्ट पिख़ाती हूँ और अब जाओंगी घर आज हम 12 बाझा के बैठे यूदि क्योंकि कोई भी कैब नहीं मिली कैब अवेलेबल नहीं थी सारा कुछ भरा हुआ था तो हम बस से आए और कुछ इस टाइप से मेरा गाओं पावरी गड़वाल मैं दिखाते हूं आपको तो यह देखिए रोड के उपर है शीर के जंगल बड़े बड़े पेड़ और अब चलते हैं नीचे अपने घर बस स्टॉप उसके पीछे से हैंगे लोकल रास्ता चोटा सा वहीं से हम जा रहे हैं और एक में रोड के वहां से भी आता है यह जो यहां पर मिल रहा है तो फटा भी आफट से यहां से उतरते हैं पहले आराम से क्यक्याव भी है साथ में और यह देखिए पुरा कच्चा रास्ता है तो यह रूड अभी और यह यहां से जा रहे है यह बंहुक्त नाया आईडिया है यह होगी बात में पकी रोड और यह जाती सीथ है मेरे गाउं के लिए बहुत चौड़ी रोड है ये भी यहां से जो four wheeler वो अराम से निकल जाती है कई लोग तो अपनी जो personal four wheeler से आते हैं वो direct मेरे घर के पास है थोड़ा area car parking हो जाती है वहाँ पे वहीं park करते हैं देखें यह काफी अच्छी road बन गए यहां पे भी बड़े बड़े ट्रक भी जाते हैं यहां से क्योंकि नीचे जो भी नया घर बनता है उसमें construction होता है तो ट्रक में जाता है cement, rate वो ट्रक खड़ा है वहाँ पे देखें यहां पे आराम से पाक हो जाते हैं बड़े बड़े ट्रक और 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 नीचे जाके फोर बीलर याने की कार, जीप, बलेरो वो सब हो जाती है पाक और यह जो आप घर देख रहे हैं यह देखें, यह है मेरा पूरा गाउं कितना सुन्दर लग रहा है और उस साइड है धूप हमारे घर तरह पाक यह छाया और यह रहे पापा पापा और मैं जा रहे है फटावट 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 ऐसा मैंने फास्ट फटावड किया वीडियो, यह है टंकी इस टंकी में है पानी और यह जाती हमारे घर के लिए और बी दो चार घरों में और यह देखें, यह है घर जिसमें लिखा है इस घर का मैंने शायद लास्ट टाइम होम टूर दिया था पूरा अच्छे से अगर आप में व्लॉग नहीं देखा है तो देख लीजिए जो पापा बड़ा सा वाइट वाला वाला बैक पकड़े ना उसमें सब्जी कोड़ा से सब्जी लाएं तो यह जो श्रेया लिखा यह यहां पे जितनी भी हम पर लाइट हैं वो सारी उसी से जलती हैं और यह जो सौर उफज़ा बनी है वह है पानी के लिए ताकि घर गर पानी आए और यह देखिए कचा-कचा रास्ता मेरे घर का और मैं आराम से चली जाती हूं क्योंकि बच्पन से आदा थे जाने की हाई हों इस तरहऊ पेड हमारी घर 10-12 इस दाइं पूरे जब काफ़ भाबिये atualे और यह उनको sommेड़ जो मैंśli यहां पर तो घूम रहे हैं पापा अब आपने इनर निकालो जैकर निकालो ठंडा हो रहा है बहत ज्यादा अब फुल वुफूर में इस पर चड़ी होई है इस पर दो इस पर बनाते ना पत्थरों के साइट में होते हम इस पर चड़ी में गाओं को देख रही हूं और देखें कितने सुंदर सुंदर घह है हमारे गाव में कौटेज टाइप से इस गाव में जाने का रास्ता है पक्खा वहला रास्ता बन गया है उस पहाड पर एभी धूप है यहां से धूप जा चुकि यह वैसे वो सिमार खाल रहे हैं तो नहीं है तो जिसे मारकाल मारकेट है वहां पर तून भूजी अद्री की सेुजिया बड़े बड़े से लगे हैं यह हमारे सागोडे हैं खुब सारे हाँ पर आप दो तीन है कि ताप को कि आपको दिखाये थे और यह सुन रहे हैं अब चुडियों की आवाज यह सिर्फ गाउं में सुनाई देती है यह आगी हूं नीचे वाले उसमें यहां पर मैं आग ताप रही हूं बहुत ठंडी लग रही है चुपी तप्रेंट यह है किचिन में नर्चूला अयज printing मैं अपर नियुक हूँ किस्टा बहुत ठंडा यहाँ ज्याद है सब्जी काट रही है रात की तैयारी शुरू ओगई है inna भाबी अभी इसे रात की तैयारी शूरू है अभी सब सब्जियागा ना कि इस टॉक है हमारे पास सब्जी में बूलतो निकालती होगी इसमें पाने भी गरम हो रहा है है साथ में लकड्या रखे हैं तब लगे तो सब्चे तो भाबी ने काट दी थी और बाकि काम कर रहा है दादा प्यास टामाटर अद्टा चाहि पाटविक इस तो पहरा है जाने सबकी कटिंग चॉपिंग हो रही है यह भावी ने कढ़ाई चड़ा दी चूले में काफी बड़ी कढ़ाई है हमारी लोहे की क्योंकि ज्यादा कॉइंटिटी में सबसी बनेगी है भी कुछ लोग है कुछ क्या मतलब साथ से आठ लोग हो गए तो इसमें बनेगी सबजी एक बारी में बन जाएगी सबकी सब्जी है कि चोटी कट्षी हमारी कढ़ाई हो रही है करम है कि यहां पे सब्जी चौंक दी दादा ने ठककन लगा दिया है वह पकती रहेगी और एक तरब वहाबी आठा चान रहे है आठा गुंदेंगे बनेंगी रोटियां इसमेंगी बने इसी चूले में चूले की रोटी खाऊंगी आज बहुत दिन बाद यह देखिए आठा लग रहा है अपे सब्जी चड़िये और खूप तेज हो रखिए आच चूले की तो बस सब्जी हमारी रेडी है तवा चड़ा दिया है अब बनेंगी फटा फट से रोटियां और साथ इसमें हम लोग आग भी ताप रहे हैं और खाना भी बन रहा है तो दो काम एक साथ हो रहे हैं अगर मैं भी आपको टाइम बताऊंगी तो अब भी छै भी नहीं बजे है और यहां ऐसा लग रहा है कि पताने कितना जादा टाइम हो गया है तो यहां पर शुरुआत रोटी क इसमें रखेंगे हम रोटी कि अगरे खाना बन रहा है और चाई भी बन रखिए तो हम साथ साथ चाई भी पी रहे हैं थांग इतनी है क्या करें हर थोड़ी देर में चाई चाहिए और बढ़िया लख़रीयां चल रही है और रोटी बनती हुई कि अगरे की बन गई है यह चाई पी रहा है हुई इदर रहा किदर उदर मारा तब तोल यह मैं रोना सब्सक्राइब मेरी चाई गाँ में स्टील के कप में चाई पीता है तो यह हमारी पहली रोटी बनती हुई देखें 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 दो रोटी तैयार हो गई है आई ना इसी रोटी में फूली गई आगे है बहुत थंडी लगरी है थंडी लगरी इस न बंडी लगरी न जवान है पोडी जवान है वो भोलो साबूनाए अरो यह जुदा आंदे बीदैं यहां बैट गई हूँ हमें यहां से आग भी तापूंगी और मुझे लगी बहुत भूग सुपी नाश्टा किया था उसके वह ने कुछ भी निखाया तो मैं खाऊंगी डिनर तो मैं यहां बैट गई हूँ आग भी तापूंगी और खाना भी खाऊंगी तो मोड़ी में मेरे को देगी खाना तो गॉँ में आते हैं इतनी जपरदस्त थंड मिल रही है देखने को और पहली बार में गाओं में थंडियों में आई हूँ और एक साइड हो गया है गाल जिस तरफ चूला है और दूसर तरफ थंडा हो रखा है बहुत ठंडा लग रहा है आट और ऐसा लग रहा है कि बज सीरी कहां खड़ी है क्योंकि हमारे गाओं में बाग लगा है तो बोडी ने माना किया है नीचे उपर जाने के लिए अखेले तो मैं आपको यहीं से दिखाऊंगी और सब अपने अपने रूम में चले गए हैं बहुत ठंडी है तो मैं करूंगी इस विल्लॉग को यहीं दिखाती हूं आपको थोड़ा सा बाहर का नजारा करूंगी इस वीडियो को यहीं है तो यह देखिए यह है नजारा कुछ कड़वाल का रात का और यह चोटे-चोटे से लाइट देख रहे हैं आप यह घर है यह हमारे बगलवाला गाओं है और यह देखिए माल्टा ऐसे शाइन मार रहा है ना चोटे-चोटे से देखना है यह सारे माल्टे हैं जो हमारे बगल रहे हैं तो काफी रात हो गई है और कुछ इस टाइप से अभी नजारा और यह देखिए अंदर यह नहीं देख रहा है टीवी उसमें देख रहा है हलक तो मैं करूंगी इस वीडियो मैं तब तक के लिए बाई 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 गुड़ नाइट टेक क्या देखिए